नमस्कार दोस्तों, welcome back to Curious Harry for the daily dose of Indian football. And सबसे पहले शुरुआत करते हैं यहाँ पे भाई कल हुई धमाकेदार kolkata derby से। जी हाँ गाइस, फाइनली East Bengal का जो ऑलमोस्ट चार सालों का जो वनवास था वो यहाँ पे खत्म हो चुका है and finally they have beaten Mohun Bagan with score line of one nil. अगर यहाँ पे East Bengal की अगर हम बात करें तो जो पिछला मैच यहाँ पे बांग्लादेश आर्मी के सामने जिस तरह से उन्होंने वो ड्रॉ किया था, मतलब अपनी मुट्ठी वाला मैच था वो यहाँ पे गवा दिया था और उससे लग रहा था कि कहीं ना कहीं यहाँ पे डेफिनेटली प्लेयरों के ऊपर और जो कॉन्फिडेंस है वो थोड़ा सा डाउन हुआ होगा और कार्लोस कुदरात भी काफ़ी ज़्यादा उससे मतलब क्या बोलते कि उस परफॉर्मेंस से उतने ज़्यादा खुश नहीं थे। लेकिन जिस तरह से उस उन लोगों ने इस मैच में मतलब टर्न आउट किया है और एज ए टीम जिस तरह से परफॉर्मेंस पुटअप की है, I think commendable job from the Carlos Cuadrat. जिस तरह से ऑर्गेनाइज टीम दिखी है वो देख के काफ़ी बढ़िया लगा। फर्स्ट हाफ अगर आप बोलोगे तो I think evenly ही रहा था मेरे हिसाब से कि जहाँ पे उतना ज़्यादा स्टार्ट स्टॉप स्टार्ट स्टॉप हो रहा था मैच एंड उतनी ज़्यादा फ्लूइडिटी आ नहीं रही थी, दोनों ही टीमों की इंटेंसिटी बहुत ही लो थी फर्स्ट हाफ में, दोनों टीमें संभल कर खेल रही थी, उतना ज़्यादा रिस्क नहीं ले रही थी फर्स्ट हाफ में। लेकिन सेकंड हाफ में यहाँ पे स्ट्रेटेजी चेंज होती है और East Bengal और ज़्यादा इंटेंसिटी के साथ आती है। जिस तरह से वो काउंटर पे भाई यहाँ पे नंदा कुमार शिकार वो गोल करते हैं और जिस तरह से वो कर्लर मारते हैं outside the just edge edge of the box से वो कर्लर जाता है, I think जबरदस्त तरीके से beautiful goal from the Nanda Kumar Sikar. And last match में उसका भी क्रिटिसिज्म हुआ था कि भाई यहाँ पे इतने अच्छी चांसेस उन्होंने मिस किए थे बांग्लादेश आर्मी के सामने, लेकिन उसको यहाँ पे उन्होंने उस गलती को यहाँ पे रेक्टिफाई किया एंड जिस तरह से वो ब्यूटीफुल गोल मारा, I think अभी तक का durand cup का मेरे को तो भाई बेस्ट गोल वो लगा है जिस तरह से उन्होंने फिनिश किया। उसके अलावा यहाँ पे Naorem Mahesh has been absolutely brilliant throughout the match, no doubt उतने ज़्यादा चांसेस उन लोगों उन्होंने क्रिएट नहीं किए, लेकिन जिस तरह की उसकी गेम प्ले थी he looks really really promising. Borja Herrera and Saul Crespo in midfield are really really crucial players, जिस तरह से उन्होंने मैनेज किया। बैकलाइन की मैं तारीफ करना चाहूंगा यहाँ पे particularly Jordan Elsey, Lallianzuala. I think जिस तरह से इन दोनों ने भाई यहाँ पे mohun bagan के मतलब जो स्टार स्टडेड अटैक था फर्स्ट हाफ और सेकंड हाफ, उनको भाई जिस तरह से बॉक्स के अंदर कॉम्पैक्ट डिफेंडिंग की है, I think that's a commendable job from both Jordan Elsey and Lallianzuala and that's a great sign for the East Bengal for upcoming ISL season की भाई उनको एक ऐसा सेट ऑफ पेयर मिल चुका है कि जो एक आपको स्ट्रॉन्ग एंड सॉलिड यहाँ पे एज ए सेंटर बैक की परफॉर्मेंस दे सकते हैं। उसके अलावा जो दूसरे प्लेयर की एक मैं बात करना चाहूंगा वो करना चाहूंगा यहाँ पे Prabhsukhan Gill. What a player भाई, what a goalkeeper he is and absolutely brilliant on the on this derby and what a performance from him. I think he has been absolutely proactive throughout the game and जिस तरह से क्रॉसेस आ रहे थे, जिस तरह से कॉर्नर को उसने यहाँ पे सेव किया या फिर थ्रू आउट द मैच जिस जिस तरह से उसका डिस्ट्रीब्यूशन भी था, एब्सोल्युटली ब्रिलियंट। कार्लोस कुदरात का मैं यह तारीफ करना चाहूंगा कि जिस तरह से उन्होंने जो फर्स्ट गोल मारा, उसके बाद जो लास्ट के 35 मिनट है उसका जिस तरह से उन्होंने गेम ऑर्गेनाइज किया और उतना ज़्यादा रिस्क नहीं लिया, डिफेंसिव अपने जो सेटअप है उसको और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर दिया उस लास्ट थर्टी मिनट में और जो सब्सटीट्यूशन भी किए वो उसी के अकॉर्डिंग किए एंड बेहतरीन यहाँ पे अगर आप देखेंगे कि game management by Carlos Cuadrat, तो hats off to the East Bengal and the Carlos Cuadrat for great great victory. अगर हम mohun bagan की बात करें तो कहाँ पे गलती हुई, तो गलती हुई उनसे भाई कि उन्होंने अपने जो स्टार स्टडेड प्लेयर थे उनको भाई सीधा ही यहाँ पे डर्बी में उतार दिया। आपको भी पता है कितना भी बड़ा प्लेयर हो लेकिन उसको सेटअप में जेल्ड अप होने में टीम के साथ क्या बोलते कि वो एक कॉम्बिनेशन बिठाने में टाइम लगता है। एंड वही हुआ कि यहाँ पे अनिरुद्ध थापा, जेसन कुमिंग्स, अरमांदो सादिकू, सहल अब्दुल समद, इन सबको यहाँ पे अंडरस्टैंडिंग बिठाने में टाइम लगा। और उसी में आप देखिए कि इतने बड़े मैच में आप ये रिस्क नहीं ले सकते। मेरे हिसाब से अगर वो बांग्लादेश आर्मी के सामने जो पहला durand cup का मैच है उसी टाइम से अगर उन्होंने अपनी फर्स्ट टीम खिलाना चालू किया होता तो दो टीम दो मैच आपने साथ में खेल लिए होते एंड उसका कहीं ना कहीं आपको जो रिजल्ट है वो थर्ड मैच जो ये होने वाला था उसमें मिलता। इसी के साथ उनका जो यहाँ पे एएफसी कप वाला मैच है वो भी मेरे को लगता है कि कहीं ना कहीं यहाँ पे थोड़ा सा I think अब रिस्की हो चुका है, क्योंकि आप देखिए टीम इतनी ज़्यादा जेल्ड अप नहीं लग रही। देखिए जॉन फर्नांडो की काफ़ी सारे लोग टैक्टिक्स की यहाँ पे गलतफहमी निकाल रहे हैं जो मेरे हिसाब से सही नहीं है, क्योंकि टैक्टिक्स तो उसकी जो लास्ट सीजन थी वही मेरे को दिखी कि आपको वाइड विंग्स पे बॉल को डिस्ट्रीब्यूट करना है, जो कि आपके दोनों सेंटर बैक कर रहे थे, Brandon Emil and Anwar Ali. Brandon Emil left to right, Anwar Ali right to left. यहाँ पे लिस्टन एंड मनवीर सिंह को गेम प्ले में वो ला रहे थे, आशीष राय को भी ला रहे थे, ओवरलैप कर रहे थे। लेकिन जो मेन चीज़ थी कि भाई वहाँ पे आपके प्लेयरों का कॉम्बिनेशन उसके बाद जो फाइनल थर्ड में दिखना चाहिए, अंडरस्टैंडिंग दिखनी चाहिए, वो नहीं दिख रही थी। And that's the main issue कि जो यहाँ पे कोस्ट कर गया mohun bagan को। एंड ये I think उनके लिए एक लर्निंग कर्व होगा कि इस तरह की आप रिस्क यहाँ पे इतने बड़े मैचेस में नहीं ले सकते। तो डेफिनेटली यहाँ पे देखिए डर्बीज हारने का और उसका तो प्रेशर है, ऊपर से आपका नेक्स्ट मैच एएफसी कप का काफ़ी क्रूशियल मैच है, करो या मरो वाला मैच है। तो let's see कि किस तरह से यहाँ पे mohun bagan भी कमबैक करती है। Moving on to the next news is भाई आज भी होने वाली एक धमाकेदार डर्बी, दूसरी डर्बी, एंड वो है भाई केरला डर्बी। जी हाँ guys, it's a Kerala Blaster versus Gokulam Kerala. ये भी एक जबरदस्त मुकाबला होने की बिल्कुल उम्मीद है। जिस तरह से मतलब Kerala Blasters की स्क्वाड मतलब फुल स्क्वाड के साथ वो भी आ रहे हैं, Gokulam Kerala की भी फुल स्क्वाड है, ऑलरेडी उन्होंने इंडियन एयरफोर्स को टू नील से हरा दिया है। एंड जिस तरह से उनकी टीम बन रही है I think काफ़ी ज़्यादा बढ़िया टीम यहाँ पे डोमिंगो और अमस यहाँ पे क्रिएट कर रहे हैं स्पेनियार्ड। एंड जिस तरह से एलेक्सिस सांचेज यहाँ पे लास्ट मैच में अगर आप देखें तो श्रीकुट्टू एंड सौरव ने जिस तरह से गोल मारे थे, I think both the youngster looks really really promising. तो a very good Boba and Salem और वो सब बैकलाइन में भी I think मेरे हिसाब से काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो I think अच्छी फाइट हम Gokulam Kerala से यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं अगेंस्ट the क्या बोलते हैं Kerala Blasters. Kerala Blasters की बात करें तो I think प्रीतम कोटाल को शायद आज डेब्यू मिल जाए as as the Kerala Blaster player. उसके अलावा यहाँ पे विभिन्न मोहनान को देखने के लिए I am really really excited. Ishan Pandita को देखना भाई मजा आएगा कि क्या फाइनली उसको चांसेस मिलते हैं। यहाँ पे न्यूज़ ये भी आ रही है कि गोकुलम के सॉरी Kerala Blasters अभी भी एक फॉरेन स्ट्राइकर यहाँ पे मार्केट में देख रहे हैं, जोशुआ सेतोरिया का रिप्लेसमेंट। तो let's see वो क्या होते हैं एंड एमुलियन जस्टिन को क्या मौका मिलता है इस मैच में, वो भी इंटरेस्टिंग सा रहेगा। तो it will be a toe to toe fight I think मेरे मेरे हिसाब से। लेकिन the score line I am predicting is one one draw. जी हाँ guys, my prediction for this Kerala derby is one one draw. Let me know guys आप क्या सोचते हो इस केरला डर्बी के बारे में और क्या ये धमाकेदार तरीके से इस मुकाबले का हमें देखने को मिलेगा, यही पूरी उम्मीद है हमको। Moving on to the next news is regarding भाई ऑब्वियसली Gokulam Kerala के रिगार्डिंग ये आ रही है भाई कि फाइनली उन्होंने भाई यहाँ पे Edu Bedia हाँ सरप्राइजिंग साइनिंग यहाँ पे डन कर ली है। Edu Bedia to Gokulam Kerala done हो चुका है and that's a great great signing for Gokulam Kerala for this season I league. I think हम सबको पता है कि जिस तरह से उन्होंने लास्ट सीजन i league में थोड़ा सा डिसअपॉइंट किया था, लेकिन इस इस सीजन जो उन्होंने टीम बिल्डअप की, I think they are one of the favourites for the I League winner and I think really really good signing defensive midfielder. छः साल हमको पता है कि एफसी गोवा में जिस तरह से उन्होंने खेला है, I think one of the best DM में वो आते हैं करंटली। अगर isl में देखें तो डेफिनेटली i league में तो वो ज़बरदस्त परफॉर्मेंस पुटअप करेंगे ही करेंगे। तो great signing from the Gokulam Kerala Kerala की साइड से और से। Moving on to the next news is regarding guys Indian futsal team. तो भाई इंडियन फुटसल टीम ने भाई अपने पहला हिस्टोरिकल मैच खेला है, लेकिन थ्री नील से यहाँ पे सैडली यहाँ पे वो Bahrain के सामने मैच हार गए। लेकिन कोई नहीं, यहाँ पे अभी तो शुरुआत हुई है एंड डेफिनेटली आगे भी आने वाले टाइम में हम एक्सपेक्ट करेंगे कि और भी ज़्यादा हमारी जो फुटसल टीम है वो भी यहाँ पे बेहतरीन परफॉर्मेंस दे और अक्टूबर में जो F C futsal Asian cup के जो क्वालिफायर्स है ट्वेंटी ट्वेंटी फोर के, उसमें भी धमाकेदार परफॉर्मेंस करे, ऐसी उम्मीद रखते हैं। Moving on to the next news and the last news is regarding guys Punjab football is back. Yes guys, यहाँ पे aiff के टॉप ऑफिशियल्स ने यहाँ पे जो पंजाब गवर्नमेंट है उनके और पंजाब फुटबॉल एसोसिएशन के साथ यहाँ पे कल एक फगवारा में मीटिंग की है, जहाँ से मतलब हम सबको पता है कि हिस्टोरिकल क्लब जेसीटी आया था और जेसीटी का हम सबको पता है कि indian football में कितना ज़्यादा रोल रहा है। और देखिए पंजाब हमेशा से ही मतलब अभी जो मॉडर्न लोग हैं उनको लगता है कि सिर्फ वेस्ट बंगाल, नॉर्थ ईस्ट और केरला और गोवा ही फुटबॉल के स्टेट है, लेकिन पंजाब का आप देखिए अगर हिस्ट्री तो always they are good in the football and Jarnail Singh, Inder Singh, Manjeet Singh जैसे मतलब ग्रेट ग्रेट प्लेयर्स उन्होंने भी इंडियन नेशनल टीम को भी दिए हैं। एंड जेसीटी हम सबको पता है कि हमारे जो ये अभी करंटली प्रेसिडेंट है कल्याण चौबे जी, वो भी उनके लिए खेल चुके हैं। तो जेसीटी भी एक हिस्टोरिकल क्लब था एंड यहाँ पे उनके साथ डिस्कस करके यहाँ पे ब्लू क्लब्स एंड उसके अलावा जो और भी aiff के इनिशिएटिव है उसको यहाँ पे पंजाब में और अच्छी तरीके से किस तरह से इंप्लीमेंट किया जाए उसके रिगार्डिंग यहाँ पे डिस्कशन हुआ है। एंड आगे आने वाले टाइम में आपको और भी ज़्यादा पंजाब से यहाँ पे फुटबॉल के रिगार्डिंग डेवलपमेंट होती हुई दिखेंगी। उसके अलावा ऑलरेडी उनके i league and isl में भी अब क्लब आ चुके हैं, पंजाब एफसी एंड नामधारी स्पोर्ट्स, नामधारी एफसी। तो that's also great sign for the Punjab state football. तो let's hope कि पंजाब फिर से भाई हमें उस तरह के ग्रेट डिफेंडर्स प्रोड्यूस करके दे, जरनैल सिंह जैसे जो one of the best defender माने जाते हैं इंडिया के। तो let's hope कि पंजाब में भी हमें फुटबॉल फिर से उस हाइट तक पहुंचता हुआ दिखे। तो that's it regarding guys Indian football and I hope कि आपको वीडियो पसंद आया हो। Keep supporting Indian football, don't forget to like share subscribe Curious Harry. जय हिंद, जय भारत।